नमस्कार किसान भाइयों। किसान भाइयों, मैं प्यार मीना आपका दोस्त आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल Rajasthan fayde Ka sauda के ऊपर। किसान भाइयों, आज की वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि जब आप गेहूं निकालते हो तो गेहूं के अंदर जो पाखी आती है, गेहूं के अंदर जो डूंडलियाँ आती है, कचरा आता है, उसको आप किस तरीके से रोके। गेहूं के ऊपर जो छिलका होता है वो लगा हुआ ही रह जाता है, एकदम हटता नहीं है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप देख लीजिए किसान भाइयों, ये जो फसल है गेहूँ की निकाल रहे हैं किसान भाई, इसके ऊपर जो आपको ये नज़र आ रहा है हल्का फुल्का छिलका, इस छिलके को आप किस तरीके से रोक सकते हैं कि जो गेहूं के ऊपर ये छिलका ना आए, ये कचरा ना आए। तो किसान भाइयों, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा लेना और वीडियो को शेयर भी कर देना। आज की वीडियो में आपको इसके बारे में जानकारी मिल जाएगी किसान भाइयों। इसके बाद में अगर आप इस वीडियो को देख रहे हो और जैसे मैं बता रहा हूँ उस तरीके से आप इस मशीन की setting करोगे तो आपकी मशीन कभी भी गेहूँ में ये कचरा नहीं देगी, एकदम साफ़ सुथरा गेहूँ निकालेगी किसान भाइयों। एक देखने के लिए भी आपको कचरा नहीं मिलेगा। हाँ तो किसान भाइयों, हमने आपको बताया कि हाँ आज हम किसके बारे में बात करने वाले हैं। तो दूसरी बात बताऊं किसान भाइयों, आपको आपकी मशीन अगर गेहूं के साथ कचरा निकाल रही है बहुत सारा, तो उसके पीछे कई कारण होते हैं। यहाँ पर हम बात कर रहे थे किसान भाइयों की जो आपकी गेहूं की फसल है, अगर उसमें कचरा आ रहा है, साफ नहीं निकल रही है, गेहूँ के ऊपर छिलका आ रहा है, तो आप उसको किस तरीके से ख़त्म करें। तो आज की वीडियो में आपको ये सारी जानकारी दे दूंगा, लेकिन वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, बेल आइकन को भी दबा लेना और वीडियो को शेयर भी कर देना। किसान भाइयों, जब आप गेहूं निकालते हो तो गेहूं निकालते वक्त जो छिलका आता है उसके पीछे कारण ये होता है कि आपके जो ये एल्फर है ये थोड़े छोटे रह जाते हैं। अब ये किस तरीके से होता है किसान भाइयों, जब आप फसल निकालते हो तो अलग अलग वेराइटी के गेहूँ होते हैं किसान भाइयों, कि सभी किसान भाई एक वेराइटी के गेहूँ नहीं बोते हैं। अब कई वेराइटी ऐसी होती है गेहूँ की जो छिलका काफ़ी टाइट होता है और वो टाइट होने की वजह से उतर नहीं पाता है जल्दी सा, तो उसको जल्दी ना उतरने के कारण तो उसकी वेराइटी है, लेकिन मशीन में आप उस किस तरह की setting करें जिससे कि वो जल्दी निकल जाए, तो आपको कुछ नहीं करना है। अगर कोई ऐसी गेहूं है कि किस्म है जो जिसका छिलका काफ़ी टाइट है तो आपको कुछ नहीं करना है। ये जो एल्फर है इनको थोड़ा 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 बड़ा कर देना है आपको, हल्का हल्का काफ़ी बड़े कर देने हैं, वापस इस साइड के लिए बड़े कर देने हैं। और साथ ही आपका जो जाल है उसको आपको चेंज करना होगा। जैसे कि साढ़े तीन सूत के जाल में आप गेहूं निकालते हो तो उसको तीन सूत का जाल डाल के ही निकालना होगा उस ऐसी वेराइटी को, जिससे कि उसकी कुटाई हो सके और अच्छे तरीके से वो साफ़ होकर बाहर की तरफ निकल सके किसान भाइयों। तो किसान भाइयों, वीडियो छोटा था लेकिन जानकारी पूरी थी इसके अंदर, आप लोग समझ गए होंगे जो जानकारी मैं आप लोगों को दे रहा था वो। और आपको क्या करना है किसान भाई, दूसरा काम ये करना है कि आपका जाल अगर काफ़ी चौड़ा है, इस तरीके से काफ़ी चौड़ा जाल है आपका, तो आपको कुछ नहीं करना है। अगर आप एल्फ्रो को छोटा नहीं करते हो तो आपको एक सिस्टम और बता देता हूँ, आपको इस तरीके से जाल को चौक कर देना है, बीच बीच में आपको ब्लेड लगा देनी है हल्की वाली एक एक इंची की, तो आपका जाल थोड़ा सकड़ा हो जाएगा, तो एल्फ्रो से जो कुटाई हो जाएगी उसकी तो वो निकल जाएगा। कई किसान भाइयों की शिकायत होती है कि उनकी मशीन दाना फोड़ रही है, तो दाना फोड़ रही है तो उसके पीछे भी कारण होता है किसान भाइयों कि आप जो गंडासी की setting है ये सही नहीं कर पाते हैं। इसको आप सही कर लीजिए तो आपकी मशीन दाना बिल्कुल नहीं फोड़ेगी किसान भाइयों। तो यहाँ पे आज के वीडियो में बस इतनी थी जानकारी। ज़्यादा जानकारी और ज़्यादा बड़ा वीडियो करने से कोई फ़ायदा नहीं है। आप लोग समझ गए होंगे जो जानकारी मैंने दी है। तो इस तरीके से आप setting कर लेना। गेहूं की कई किसान भाइयों की समस्याएं हो रही थी, कमेंट आ रहे थे हमारे पास। अब हम तो किसान भाइयों वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कर देना, और वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा लेना। तो मिलते हैं किसान भाइयों अगले वीडियो में, तब तक आप हमें दीजिए आज्ञा। जय हिंद।